हालो स्टोडेंट गुड मॉर्निंग सो इन प्रिवियस लेक्चर वी आव कंप्लेटेड फिफ्थ टोपिक सेल स्टॉक्चर और अर्गनाजेशन तूड़े वी आ गुएंग टू लेर्न सिक्थ टोपिक बायो मोलेक्यूल बायो मोलेक्यूल मन्जे काया तर असे जे काई वेगवेगे मोलेक्यूल सस्ता जे की लिविंग तिंग साथी खुब इम्पोर्टन अस्तत अवर प्लानेट इस हाविंग वाइड डावसिटी ओफ लिविंग ओर्गनिजम धर आवैड ग्लासिफईड अज योनिसेलिललर और मल्तिसेलिलर धर जे के अपला औरथवर्थी वेगवेगे वराइटी च ओर्गनिजम प्रेजेंट असतत मक तैंचा मदे मेंली कश़िवाइड होताथ दैंचा मदे किती सेल प्रेजेंट है काही जे ओर्गैनिजम ँश्थात त्याने चमादे फक्त एकत सेल थे शिंगल सेल थे युनि सेलिुलर गाहीनिन केडा लिख Jeśli जंग जोर में उती म Key 2 गएपने के नित हैं सेलनी पेक्षाती है eyeballs verwáng व्हुंप युझपकी ओर्गैनिजम chisug बुप्लाजम शेल पनके लोगार भा कि अपरिफिय जोगार मुदित वह निंगार किया गप। अब स्ट्रॉक्चिराल अड़ फंग्श्नल यूट अव लाइफ तर शेल मोए एक तर स्ट्रुक्चर माझ मेंत ये वेग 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 वुच्चूंस बॉडी मदय को वेगवेगे फंक्शन्स जो है ते पन केरीड आउट होतात ते शेल्स हैव प्रोटोप्लाजम पंटेनिंग नुम्रस केमिकल मॉलेकुल्स दा बायो मॉलेकुल्स तर जे वेगवेगे अपन सेल और्गेनली बगिदलात ते चामदे जे प्रोटोप्लाजम असता तर ते जे प्रोटोप्लाजम साथी को इंपर्टन असतात तर तया उर्णिमन ना बायो मॉलेकुल्स असे मंटलात बायोमलेकुल्स असा मंटलाता चेंजेस टेकिंग प्लेस इन प्लांट अनिमल और माइक्रोबियल सेल्स धर बायो केमेस्टि राइड कि बायोलोजीकल केमेस्टि आए Lesha sensory and cognitive rendering it develops the foundation for understanding all biological processes and communication within and between cell as well as chemical basis of inheritance and diseases in animals and plants जे काही communication होता? मन्जे जसकी अपला दौन मांसान मदे communication होता सेम वेने तसद सगया जे सेल सस्ताथ बड़ी मदे तेन्से सुदा एक मेकांचो बद कम्युनिकेशन चालू असता तर तेज़े कायी कम्युनिकेशन हसना रहे ते खेविकल बेसिस वहरती आसता उण जह रहे खादा सेलला कुछ चेकल लागले तो ते दुसरे मदून बेटात किवां कुछ चायी सेलला जेकायी गरज असेल ते आज बाजुचे शेल मदून तेन एवेलेबल था था . Chemical analysis of all living organism indicate the presence of the most common elements like carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen , sulfur, calcium, phosphorus , magnesium and other with their respective content per unit mass of living tissue. तर वेगवेगेजे कही common elements कुछे कुछे प्रेजेंट असता था औरगनिजम मादे तर ते चामादे कार्बन हाई हाईड्रोजन हाई हाई नायट्रोजन हाई ओक्सीजन सल्फर कैल्शियम फोस्परस मैंगनेशियम हेजे कही वेगवेगेजे इलेमेंट्स आहते प्रेजेंट आणि ते 小 प्रत्यव ना मैं जिएवड़ा बोड़ी में अक्सीजन्स प्रेज़न्स अना फोस्पर प्रेजेंच सीगरु प्रत्या नोची प्रत्या गटारमानाद पतार प्रत्या बोड़ी शहे प्रत्या अर्गेनीजम में शाहरे था शेएवरी Sitting तर अपला लाई थे डाइग्राम दाखा लिया तर चाह मदे बाइब बोलेकिल्स मदे दोन पार्ट पड़तात एक है और गैनिक और दूसरों इन ओर्गैनिक तर फर्स्ट का यह था ओर्गैनिक और गैनिक मदे पर दोन टाइप पड़तात ओर्गैनिक मॉलेक्वल्स मॉलेकुल्स और डिवादे इन्टो टाइप फ़स्ट इस माककर मोलेक्वल आद सेकेंड बन इस मायक रों मोलेक्वल तर मैकरो आदिaken मायकरो अंग्रो मकालली छोटे जेकि अपण लेला इजीली देसेफ नहीं अने मायकरो मंजेते अपला देसुशकत्त ना मैकरो मोलेकर्पल्स मदे पर तीण टाइप आ पॉलिपेप्टाइड तर पॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिपॉलिप लीकोव 15 मलेक्युल्स घुली नुक्रो मोलेक्युल्स जाली तुर r निचां भूंगेद सफचरी जाली थर्च्छरलाव . दरच मदे पन पर दोंट टाइप्स हेत . लिपीड्स और सेकेंड़री मेटपुलेट्स तर जहे लिपीड्स आयत półapr फक्त को दोंट टाइप्स मदे रिवाइड होतं . फाल्टी असे रिवाईड होता . फैर्टी असे भीडेट्स मदे रिवाईड होत लुटा . अपलाले फुड़ा इन डीटेल पहाए चे अनि सेकेंडरी मेटाबोलाइट मादे का होता तर अलकेनोईड, फिनोलीक्स, टर्पेनोईड, इसेंशियल ओईल, टोक्जीन, लेक्टिन्स असे वेगवेगा जे काई मोलेकुल्स हसतात्ते तयार होतात्त तानां तर इनार्गेनि अनिक मोलेकुल्स, इनार्गेनिक मोलेकुल्स, टीन टाइप्स मादे डिवाईड होतात्त्त, प्राइम इलेमेन्ट, मैक्रो मैंट् and ट्रेष मेंट्स, प्राइम disciples, मैक्रो मैं ब्रिमेंट्स, अलकेशियन गाईस्टिन, हाइंट्स आइड्रोस, अक्सिजन प्रेजंटिंयर और वाटर, त्यान अंतर मैक्रो इलेमेंट में देखा है तर नाइट्रोजन, फोस्परस, पोटाशियम, कैल्सियम, मैंगनेशियम, सेलफर, एक्सेटर एंड ट्रेस इलेमेंट्स आर बोरोन, क्लोरीन, जिंक, कॉपर, आयन, सोडियम, मॉलिबडेनम, निकेल, सिलिकॉन, कोब एक्सेटरा, तर एका जाले वेगवेगा बायो मॉलेक्विल सहत जे की खूप इम्पोर्टन असतात कशा साथी तर जे का ही वेगवेगा प्रोसेस होता सतात बोडी मादे थैन जा साती केमिकाली ओल लिविंग ओर्गेनिजम्स हाव बेसिक त्री टाइप्स ओव मैक्रो मोलेक्विल्स वीच आर पॉलीमर ओफ सिंपल सब यूनिट्स काल्ड मोनोमर तर जे की आपन बगित लही थे तीन है पॉली पेप्टाइड, पॉली नुकलियोटाइड आन पॉली सेकरेड तर हेपन अग पॉलीमर ओफ सरे मोनोल सिंपल पॉलीमर ओफ सेद हो नुकलियोटाइड गत्य देतूनिट्स काल्ट्स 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 इसेद नुकलियुली सेदो जे की नुकलीक ऐसीड मन्जे आरेने डी एने जे असता ते डियोक्सी राइबोज नुकलीक ऐसीड डी एने और आरेने ईज राइबोज नुकलीक ऐसीड के तरहें जो के polysaccharide आयेत्ते कशा पसुन तयार होताद कुप सारे monosaccharide एकत रहे हों तरह पॉली peptide कशे तयार होताद तर कुप सारे amino acids एकत रहे हों आणि polynucleotide कशे तयार हों आरे तर खुप सारे जो नुक्लिटाईड आयेत्ते एकत रहे हों लिपिड्स are water-insoluble and small molecular weight compounds as compared to macromolecules जे लिपिड्स हैते कासे अश्ताथ water-insoluble अश्ताथ आणि तेह जे molecular weight अश्ताथ तेह कमी असता बाकी चेह कैई macromolecules है तेह चेपिक्षा तर हे जाले काया तर बेसिक जेकाई बायो मोलेक्ल्स इंट्रोडक्शन और नेक्स लेक्चर पासुन आपन बगणाराथ कि कुटले कुटले बायो मोलेक्ल्स सेल मदे ब्रेजेन्ट असताथ ओके थांक्यू